हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, विश्व भूगोल में तापमान के वितरण पे आज हम चर्चा करेंगे। आप लोग लाइक करें, शेयर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं। वायुमंडलीय तापमान। देखिए, तापमान कहाँ से आएगा, उसका स्रोत क्या है? उसका स्रोत है सूर्य। एकमात्र स्रोत है सूर्य। अब सूर्य का जो टेम्परेचर है, जो तापमान है पृथ्वी पे कितना प्रतिशत पहुंचता है? दो अरबवां भाग। पृथ्वी के तापमान का दो अरबवां भाग पृथ्वी पे पहुंचता है सूर्य के तापमान का। यानी कि दो अरबवां भाग में ही इतनी स्थिति दयनीय हो जाती है कि हम टेम्परेचर को सह नहीं पाते। अब इसका एक ही पृथ्वी पे कहीं पे बहुत धूप होता है, कहीं पे छाँव रहता है, कहीं पे बारिश होता है, कहीं पे बर्फ़ जमा रहता है। तो ये क्या है, ऐसा क्यों होता है? अब आप लोगों के दिमाग में ये आता होगा कि एकमात्र तापमान का स्रोत सूर्य कैसे है, जल बिजली है, पन बिजली है, ऐसे कैसे सुना देंगे। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये मानव निर्मित हैं और सूर्य जो है वो प्राकृतिक तापमान देने वाला ऊर्जा ग्रह है। तो इसीलिए सूर्य पे जो भी ज्योग्राफी पढ़ाई जा रही है वो सूर्य को केंद्र में रख के पढ़ाई जा रही है। जल विद्युत, पवन विद्युत, पता नहीं कौन विद्युत से नहीं। वायुमंडलीय तापमान के अंतर्गत ऊष्मीय ऊर्जा की तीव्रता, पहले इसकी परिभाषा जान लीजिए कि तापमान होता क्या है। वायुमंडलीय तापमान ऊष्मीय ऊर्जा की तीव्रता की माप है। ऊष्मीय ऊर्जा की तीव्रता की माप है, जबकि ऊष्मा ऊर्जा की वह मात्रा है जो तापमान को उत्पन्न कर सकती है। समझ में आया? जो तापमान है ये तीव्रता की माप है और ऊष्मा जो है इस तापमान से उत्पन्न, जो तापमान को उत्पन्न करता है टेम्परेचर को, उसको हम ऊष्मा कहते हैं, ऊर्जा की मात्रा है। तापमान के वितरण के को प्रभावित करने वाले कई कारण हैं। इसका जो वितरण है वो एक समान नहीं है।
एक समान नहीं है। इसका मतलब एक समान नहीं है तो विषम है, और विषम है तो क्यों है? प्रश्न आता होगा कि ऐसा क्यों है। एक पृथ्वी है, यानी कि एक पृथ्वी है जो ये विषुवत रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, साढ़े छाछठ नॉर्थ, साढ़े छाछठ साउथ, नब्बे नॉर्थ, नब्बे साउथ। तो इस पे जब सूर्य का प्रकाश जब ऊपर से पड़ता है तो सब पे बराबर पड़ना चाहिए था, ऐसा नहीं है। अगर मान लो ऐसा होता भी तो ये सूर्य है और ये जो पृथ्वी हमारी है, ये पहली चीज़ तो अपने धुरी पे घूमता है और अपने धुरी के साथ साथ सूर्य का, मान लीजिए ये सूर्य है, ये सूर्य है और ये पृथ्वी है, तो पहले तो पृथ्वी अपने धुरी पे घूमता है और धुरी के साथ साथ सूर्य को घूमता है। तो अगर ऐसी स्थिति में मान लीजिए झुकाव नहीं होता, ये झुकाव नहीं होता तो एक समय में एक ही तरह से पड़ता, दूसरी तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता, जैसे कि चंद्रमा पे होता है। चंद्रमा पे केवल 49% ही प्रकाश पड़ता है, बाकी अंधेरा रहता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि चंद्रमा का अपने अक्ष पे घूमना साथ ही पृथ्वी का घूमना एकदम बराबर है, इसलिए ऐसा होता है। तो यहाँ पे जब देखा जाए तो ये पृथ्वी हल्का झुका हुआ है और ये सूर्य के चारों तरफ घूम रहा है, तो सूर्य का प्रकाश एक समय में एक ही फोकस बिंदु पे पड़ेगा, बाकी तिरछा पड़ेगा। और तिरछा तापमान जो सीधे फोकस का तापमान होता है उसके अपेक्षा कम पड़ता है। अब आप सब लोग एक जब एकेडमिक पढ़ाई कर रहे होंगे तब एक आता था इसे करके ग्लास, और उसको लेकर जब सूर्य से दिखाओ तो कागज़ जल जाता था। वो इसलिए क्योंकि सीधा फोकस बिंदु कागज़ पे पड़ता था। जो डायरेक्ट पड़ता है उसका टेम्परेचर ज़्यादा होता है, और जब तिरछा हो जाता है तो वो वितरित हो जाता है, बंट जाता है।
तो जितनी यूनिट निकलेगा, एक ही जगह ऊर्जा रहेगा तो ज़्यादा प्रभाव दिखाएगा, अगर वो वितरित हो जाएगा तो प्रभाव कम हो जाएगा। तो यही पृथ्वी पे लागू होता है। तो क्या एक ही यही कारण है? नहीं, केवल मात्र एक कारण ये नहीं है। ये तो मैंने आपको बताया कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पे पड़ता है। जैसे ये पृथ्वी है, ये और ये, ये है तेईस सितंबर और 21 मार्च, ये है 22 दिसंबर और ये 21 जून। 23 सितंबर और 21 मार्च को सूर्य सीधे पड़ता है जीरो डिग्री यानी इक्वेटर पे, इक्वेटर पे। 22 दिसंबर को पड़ता है तेईस साढ़े तेईस डिग्री साउथ यानी कि लाइन ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी मकर रेखा पे। 21 जून को पड़ता है लाइन ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा पे। तो जब जिसका प्रकाश सीधे जिस पे पड़ेगा तापमान उसका ज़्यादा होगा। लेकिन इस स्थिति के बावजूद, ये तो हो गया अक्षांशीय स्थिति, सूर्य का ये हो गया अक्षांशीय स्थिति। और ध्यान रहे, ये जो दैनिक बदलाव होते हैं ये पृथ्वी का अपने स्थान पे, अपने स्तर पे, धुरी पे घूमने के कारण होता है दिन और रात। और जो साल होता है वो सूर्य की परिक्रमा करने का परिणाम होता है। यानी कि पृथ्वी जब सुबह से शाम तक अपने धुरी पे घूमती है तभी दिन और रात हमें महसूस होता है। जब पृथ्वी घूम रही होती है अपनी धुरी पे और जब सूर्य के समक्ष होती है तब प्रकाश पड़ता है, उसे हम दिन कहते हैं। और जिस समय पृथ्वी के एक तरफ दिन हो रहा होता है तो दूसरा सूर्य के विपरीत होता है पृथ्वी का क्षेत्र, तो उसको हम रात महसूस करते हैं और हम रात बोलते हैं।
तो तापमान के वितरण के लिए निम्नलिखित कारक होते हैं। धरातल पर तापमान के वितरण के बहुत विषम पाया जाता है और उसे प्रभावित करने वाले जो प्रमुख कारक हैं वो निम्नलिखित हैं। जैसे एक हो गया अक्षांशीय स्थिति, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पे झुकी हुई है, सूर्य का प्रकाश पड़ता है, सूर्य का प्रकाश पड़ता है, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है और जो सूर्य के तरफ होता है, जब इधर होगा तब इधर का पार्ट अंधेरा होगा, जब इधर घूमते घूमते जब सूर्य ये पृथ्वी अपने अक्ष पे भी घूमेगी तो जो सूर्य के पक्ष में आता जाएगा वहाँ पे दिन होता जाएगा, जो नहीं आएगा वहाँ रात होती चली जाएगी। जिधर सूर्य का प्रकाश पड़ेगा वहाँ पे तापमान तेज होगा और जहाँ पे सूर्य प्रकाश नहीं पड़ेगा वहाँ पे तापमान माइनस में होगा, या नहीं माइनस में होगा तो ठंडा माहौल होगा। तो इसलिए अक्षांश एक कारक तो अक्षांश हो गया तापमान के वितरण का। अभी मैं इन सभी चीज़ों को अच्छे से लिखाऊंगा, अभी परेशान कोई मत हो, बस समझिए पहले। दूसरा कारक है सागर तल से ऊंचाई। अब मान लीजिए कि ऊंचाई आपका है एक हज़ार मीटर यहाँ पे, और यहाँ पे है आपका मान लीजिए ग्राउंड लेवल पे। तो आपने पढ़ा था, जब मैं क्षोभ मंडल पढ़ाया था मैंने, तो मैंने बताया था कि ऊंचाई बढ़ने पे तापमान में गिरावट आती है, ऊंचाई बढ़ने पे तापमान में गिरावट आती है। तो सागर तल से ऊंचाई एक कारण है। दूसरा सागर तल से दूरी। अब ऊंचाई तो समझ में आया, दूरी का क्या मतलब है? तो आपको पता होगा कि जो जल होता है ये स्थल है और ये जल है, स्थल और ये जल। अब मान लीजिए सूर्य का प्रकाश पड़ा, सूर्य का प्रकाश, चलो इधर मान लो सूर्य का प्रकाश पड़ा सब पे। अब ज़्यादा तेजी से कौन ठंडा होगा और ज़्यादा तेजी से गर्म कौन होगा? सूर्य का प्रकाश सब पे पड़ रहा है तो जितना तेजी से स्थल गर्म होगा उतना तेजी से तो जल गर्म नहीं होगा। तो गर्म ज़्यादा तेजी से कौन होगा? स्थल।
दूसरी चीज़ है, जब ये गर्म हुआ तो ये भी धीरे धीरे इसके अपेक्षा भी ठंडा ही हो गया। तो जब ठंडा हुआ तब एक होता है लो प्रेशर बेल्ट, एक होता है हाई प्रेशर बेल्ट, यानी निम्न दाब पेटी, निम्न दाब पेटी, एक होता है उच्च दाब पेटी। अब जब निम्न दाब पेटी किधर बनेगा, जब तापमान ज़्यादा इधर होगा, स्थल जल्दी से गर्म होगा, तो गर्म होने के बाद में यहाँ पे तापमान जो वायुमंडल है वो थोड़ा सा फैलेगा, यानी कि यहाँ पे बनेगा निम्न दाब, यहाँ पे बनेगा हाई प्रेशर, यहाँ पे बनेगा लो प्रेशर। तो यहाँ से हवा उठेगी जाएगी इधर, क्योंकि इसे कवर करने के लिए जाएगी, और जैसे जाएगी तो तट पे, समुद्र तट पे ना तो ज़्यादा तापमान हो पाता है और ना ही ठंडा हो पाता है ज़्यादा। रात्रि के समय क्या होगा? रात्रि के समय, रात्रि के समय सूर्य का प्रकाश तो नहीं पड़ रहा है। अब क्या होगा कि ये तेज़ी से ठंडा भी होगा और ये धीरे धीरे ठंडा होगा। इसके अपेक्षा ये ठंडा हो गया, गर्म, यहाँ बन गया हाई प्रेशर बेल्ट, यहाँ बन गया लो प्रेशर बेल्ट। तो रात के समय हवाएं इधर से इधर चलेंगी। तो जो समुद्र के तट का भाग है, समुद्र के तट का भाग है, भाग है वो क्या होगा, वो सामान्य तापमान बना रहेगा, सामान्य तापमान बना रहेगा। तो जब समुद्र के तट से दूर होंगे, मान लीजिए कि अब यहाँ पे कोई बात है, तो यहाँ पे ये तट है, ये तट है, यहाँ के अपेक्षा यहाँ तो तापमान अलग होगा, वितरित होगा। यहाँ पे तापमान जिस समय सूर्य का प्रकाश इधर पड़ेगा उस समय तो यहाँ पे तापमान तेजी से होगा, लेकिन यहाँ पे तापमान कम होगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि तापमान के वितरण में समुद्र तट से दूरी भी एक कारक होता है। यानी कि यहाँ पे ये हवाएं नहीं आ पाएंगी, इनकी एक सीमा होती है, एक दूरी तक जाने का एक लिमिट होता है। और अब मान लीजिए कि मुंबई का हवा हमारे यहाँ थोड़े हो पाएगा, लखनऊ में नहीं हो पाएगा। तो मुंबई की हवा मुंबई तट के लिए, मुंबई के लिए जो है वहाँ का क्लाइमेट के लिए बेहतर हो सकता है, वहाँ टेम्परेचर कम ज़्यादा नहीं होने देगा, वहाँ मेंटेन रखेगा। अब हमारे यहाँ दिल्ली में थोड़े रखेगा। तो इसलिए दूरी का प्रभाव तापमान पे पड़ता है, तो उसका प्रभाव भी हो गया, यानी सागर तट से दूरी भी हो गया।
अगला पॉइंट है स्थल और जल का वितरण। तापमान का ये भी कारण ज़्यादा होता है। अब स्थल और जल का वितरण का कारण, जैसे पृथ्वी पे इकहत्तर परसेंट जल है, 29 परसेंट स्थल है, तो प्रभाव तो यहाँ भी पड़ेगा। जैसे नॉर्थ में, अब जैसे मान लीजिए कि जो साउथ है, साउथ में ज़्यादा पानी है, लगभग इक्यासी परसेंट पानी और उन्नीस परसेंट स्थल है। नॉर्थ में थर्टी नाइन परसेंट के आसपास में जो है स्थल है और इकसठ परसेंट के आसपास में पानी है। दोनों में अंतर हो गया। अब जब स्थल और जल का वितरण असमान होगा तो ज़्यादा तापमान किधर होगा? ज़्यादा तापमान होगा उत्तरी ध्रुव में। क्यों? क्योंकि स्थल ज़्यादा उत्तरी ध्रुव में है और तापमान यहाँ पे मेंटेन होगा, दक्षिणी ध्रुव में कम होगा अपेक्षाकृत। ऐसा नहीं है कि इधर होगा इधर होगा ही नहीं, होगा दोनों तरफ, लेकिन कम ज़्यादा हो सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण है समुद्री धाराएँ और ज्वार भाटा। ये क्या करेंगी? समुद्री धारा एक ऐसा विकल्प है जो वैश्विक समुदाय को कई ऐसे आधारों को व्यापार के लिए सुलभ व्यवस्था दे पाता है। जैसे मैं केवल अटलांटिक को समझाता हूं, पूरा ओवरऑल समझ जाइएगा। ये अटलांटिक महासागर है और अटलांटिक महासागर में इधर हो गया उत्तरी अमेरिका, ये हो गया दक्षिणी अमेरिका, इधर आपका हो गया यूरेशिया, इधर हो गया आपका अफ्रीका महाद्वीप। अब यहाँ पे क्या, जब विषुवत रेखा की धारा आती है और ब्राजील से टकराती है, एक शाखा इधर जाती, एक इधर आती है। अब जो कि यहाँ पे टेम्परेचर हमेशा क्या रहता है, बर्फ, हमेशा बर्फ रहता है। लेकिन जो ये गर्म जल धाराएँ हैं, ऐसे कैसे समझोगे, फिर से समझाता हूँ। ये हो गया आपका ये यूरोप समझ लीजिए और ये समझ लीजिए आप, इसको इतना समझिए, हमें इधर से ही काम है। ये हो गया आपका अफ्रीका महाद्वीप, ये अफ्रीका महाद्वीप हो गया, ये हो गया आपका यूरोप, ये उत्तरी अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका। अब विषुवत रेखा जो है, विषुवत रेखा बीचों बीच से यहाँ से आती है, जीरो डिग्री जीरो डिग्री यहाँ पे आती है, यहीं से बीच से। अब जब विषुवत ये धारा चलती है, जलधाराएं जब बहती हैं तो यहाँ पे गर्म ही होंगी, और जब ब्राज़ील से यहाँ टकराएगी तब धारा ऐसे भगेगी, एक इधर जाएगी एक इधर जाएगी गर्म वाली, और इधर ये सब बर्फ़ से ढके हुए हैं, ठंडी धाराएं चलती हैं, तो ये हमेशा बर्फ़ से ढके रहते हैं ओवरऑल। लेकिन जो ये गर्म धारा है जैसे जैसे इधर पहुंचती जाती है यहाँ पे, फिर यहाँ तीन भागों में विभाजित होती है। मैं जब धारा पढ़ाऊँगा तब ये सब बहुत अच्छे से पढ़ाऊँगा, इसके बाद ही नंबर लगेगा उसका भी। तो ये जब यहाँ पहुँचता है तो यहाँ का जो बर्फ़ है पिघला देता है, यहाँ भी बर्फ़ पिघला देता है, तो क्या करता है फिर ये गर्म मौसम कर देता है। तो जो बंदरगाह यहाँ पे हैं ये सब हमेशा खुले रहते हैं, क्योंकि बर्फ़ कभी जमना नहीं पाता है। ये जो गर्म धाराएं यहाँ पहुँच जाती हैं, गल्फ स्ट्रीम बोली जाती हैं, गल्फ स्ट्रीम। तो ये धाराएँ क्या हैं, जब इधर पहुँचती हैं तो यहाँ के तापमान को ऊंचा कर देती हैं और बर्फ़ जमने नहीं पाता है। तो यहाँ से इधर रूस का, इधर नॉर्वे, फिनलैंड, इनका सबका जो व्यापार का साधन है जलमार्ग से, वो सुलभ हो जाता है। यही हाल यहाँ पे हडसन का, कनाडा के आसपास का, क्योंकि यहाँ पे लेब्राडोर ठंडी धारा आती है और यहाँ से गल्फ स्ट्रीम जाती है और यहाँ पे एकदम कोहरा का बनाता है, तो यहाँ मछली पालन का आधार बन जाता है। यानी कि जो तापमान का कम ज़्यादा करने का जो प्रावधान है वो समुद्री धाराएं और ज्वार भाटा भी इसके लिए जिम्मेदार होती हैं। यानी वायुमंडलीय तापमान के वितरण में जलधाराओं का भी बहुत बड़ा योगदान होता है। प्रचलित पवनें, अब आप इधर ठंडी का समय आ गया है, आप देखेंगे कि जैसे ठंडी हवा चलेगी लोग कहेंगे बाहर मत निकलो क्योंकि बहुत ठंड है, बहुत ठंड है। क्यों? क्योंकि तापमान गिर गया है, तापमान नीचे चला गया है। तापमान नीचे क्यों चला गया है? क्योंकि पछुआ हवा चल रही है। पछुआ हवा कहाँ से आती है? पछुआ हवा आती है, ये भारत है, ये भारत है और साइज से कुछ ज़्यादा बड़ा हो जाता है। ये अफ्रीका है, ये भारत है और ये है अंटार्कटिका। पछुआ हवा यहाँ से चलती है, बर्फीली हवाएं हैं ये, और ये मेडागास्कर होते हुए ऐसे बढ़िया पूरा घूमते हुए आएंगी। यानी पछुआ हवा यहाँ से जब आएगी तो ये ठंडी ठंडी बर्फ़ की हवाएं लाएंगी, और ये जब ये प्रभाव दिखाती हैं अपना, तब यही प्रभाव से <coughs> सॉरी यही प्रभाव से क्या होता है, तापमान गिर जाता है। कहने का तात्पर्य ये है कि जो प्रचलित पवनें हैं, चाहे वो जिधर से भी आएँ, पछुआ पवनें भी हो सकती हैं, साइबेरियाई पवनें भी हो सकती हैं। अब मान लीजिए हमारे यहाँ पे क्या है, ये भारत है, ये हिमालय है खूब ऊंचा, तो जो साइबेरिया की हवा आती है वो यहाँ पार नहीं कर पाती, और नहीं तो जितना समझदारी से हम लोग सोचते हैं उतनी समझदारी से नहीं होता। हमारे यहाँ भी वीरान होता, आधा तो शीत रेगिस्तान होता और आधा होता कुछ और रेगिस्तान जो अभी है। यानी कि हम जो वर्तमान में हमारे पास खेती योग्य भूमि है, मैदान है, ये सब क्या होता, ये सब शीत मरुस्थल होते, ये सब शीत मरुस्थल होते। तो हिमालय जो है साइबेरिया से उत्तरी नॉर्थ से ठंडी हवाओं को रोक लेता है, ठंडी हवाओं को रोक लेता है, हमारे पास नहीं आने देता है। तो हमारा जो टेम्परेचर है वो ठंडी में भी मेंटेन रहता है, ठंडी में भी इतनी ठंडी नहीं पड़ती है कि हमारे यहाँ एकदम पता लगा कि अगर हिमालय नहीं होता तो लखनऊ में भी इसमें बर्फ़ गिर रहा होता, और जो कि ऐसा नहीं है, तो जैसा नहीं है तो ये ठंडी हवाएं हमको बचाए हैं, लेकिन हमको बचाए हैं इसका मतलब ये नहीं है कि इसने सबको बचा रखा है। तो जो प्रचलित पवनें हैं तापमान के वितरण में इनका भी प्रभाव होता है। इधर पे जब ठंडी पवनें जहाँ जाएंगी तापमान गिरा देंगी। उसके बाद आती है सनातनी पवनें। ये सनातनी पवनें क्या होती हैं? सनातनी पवनें होती हैं वो स्थान विशेष पे चलती हैं। जैसे अमेरिका में एक हवा चलती है चिनूक, चिन्यूक। जब अमेरिका में जब यहाँ पे चिनूक जब राकी राकी पर्वतमाला से उतरती है तो जितने बर्फ़ ढके, बर्फ़ से थोड़ा सा मैदान ढके रहते हैं, उस पे हवा चलती है, बर्फ़ सब पिघल जाते हैं और हरे हरे घास, हरे हरे घास निकल आते हैं। यानी चिनूक के मात्र आने से ये गर्म हवा है और इसके आने से बर्फ़ पिघल जाता है, हरे हरे घास आ जाते हैं और फिर सारे पशु पक्षी जो है, पशु लोग वो उसे चरने लगते हैं। इसीलिए इसे चारागाह को देने वाला हवा कहा जाता है। यानी ये जो चिनूक है इसे, और ऐसे ही है फान एक हवा है, ये यूरोप में चलता है।
ये फ्रांस में उतरता है, फ्रांस में, स्विट्जरलैंड में जैसे ही फान हवा आता है, ये गर्म होता है, वहाँ पे अंगूर के फसल पकने लगते हैं। अंगूर के जो फसल हैं वो पकने लगते हैं, क्योंकि जो बर्फ़ के ऊपर झटी होती है वो पूरा साफ हो जाता है और अंगूर खिल के सामने आ जाते हैं और वो पकने लगते हैं। यानी कि जो सनातनी सनातनी पवनें स्थानीय विशेष में चलने वाली हवाओं को सनातनी पवनों के नाम से जाना जाता है। अगला है धरातलीय स्वभाव। अब धरातलीय स्वभाव का भी अपना महत्व है। जैसे हिमालय, हिमालय इतना ऊंचा है, माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट ऊंचा है तो ऊपर बर्फ है और उसी के तराई में अच्छी खासी धूप खिली है। ये राकी है, ये एंडीज है। राकी पर्वत के इधर तापमान सामान्य है, क्योंकि इधर से तटीय हवाएं आई, इधर ही टकराई, नदियां गई। बाकी इधर तापमान ठंडा है। कनाडा में, कनाडा में क्या है, तापमान ठंडा है। अमेरिका में तापमान ज़्यादा है। सेम कंडीशन दक्षिण अमेरिका में एंडीज पर्वतमाला से लागू होता है। कहने का तात्पर्य ये है कि उच्चावच, धरातल का समान रूप से उच्चावच होना, कहीं पे गड्ढा होना, उच्चावच, ऊंच नीच, ऊंच नीच जगह, ऊबड़ खाबड़, तो ये सब जो है धरातल का भी एक असमान रूप से समतल ना होना, असमान रूप से वितरित होना, ये भी तापमान के, तापमान के लिए, तापमान के वितरण के लिए एक प्रभावित कारक होते हैं। तो यहाँ पे आप समझिएगा कि वायुमंडल के जो तापमान के वितरण के प्रभावित करने वाले कारक हैं, वैसे इतना पर्याप्त है जो मैंने आपको बता दिया। पीटी फैक्ट में लिए निम्न में से दे देगा, इनमें से पाँच छः, और कह देगा निम्न में से कौन सा कारक नहीं है, कौन सा कारक है, फिर एक दो तीन चार करके ऑप्शन में दे देगा। और ऐसे जब प्रश्न पूछा जाता है तब वो एक दो दो तीन चार पाँच कोटेशन दे देगा, फिर एक दो तीन सही, दो तीन चार सही, ऐसे दे देगा। ऐसे ही प्रश्न इसमें आते हैं। लेकिन आप लोग समझदार हैं, आप लोग इतने पे मत रुकिए, इसका भी एक्सप्लेनेशन समझ जाइएगा। लेकिन इतना जाने कि प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक में है कौन-कौन। अक्षांश हो गए, सागर तल से ऊंचाई हो गया, सागर तट से दूरी हो गया, स्थल एवं जल का वितरण हो गया, समुद्री धाराएं और ज्वार भाटा हो गया, और प्रचलित पवनें हो गई, सनातनी पवनें और धरातलीय स्वभाव हो गए। अब हम इसमें से एक एक करके देख लेते हैं।
अक्षांश। देखिए, तापमान के वितरण को प्रभावित करने में, तापमान के वितरण को प्रभावित करने में सबसे महत्वपूर्ण कारक है जो विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर तापमान घटता जाता है। जैसे 21 जून को सूर्य जब कर्क रेखा पे पड़ता है, कर्क रेखा पे, ये कर्क रेखा है और ये है साढ़े तेईस डिग्री जो साउथ है, ये है मकर रेखा। जब सूर्य कर्क रेखा पे पड़ता है तब तापमान दक्षिणी गोलार्ध में, मतलब इधर तापमान ठंडा होता है और यहाँ पे तापमान ज़्यादा होता है, विषुवत रेखा पे बराबर होता है। और इधर का जैसे विषुवत रेखा से, ये विषुवत रेखा है आपका, जब विषुवत रेखा पे सूर्य का तापमान पड़ता है सीधे, भाई सूर्य का तापमान तीन ही जगह पड़े डायरेक्ट, या तो कर्क पे, या तो विषुवत पे या मकर पे, और इतने में ही सूर्य का तापमान ऊपर नीचे होता रहता है। इसी से टेम्परेचर का प्रभाव दिखता है। जब विषुवत रेखा पे तापमान पड़ेगा तो यहाँ पे ज़्यादा होगा और जैसे जैसे उत्तर या दक्षिण ध्रुव की तरफ जाएंगे तापमान घटता जाएगा। यानी सबसे बड़ा फैक्टर जो होता है वो अक्षांश है तापमान के वितरण को लेकर के। दूसरी चीज़, जब कर्क रेखा पे तापमान होता है तब मकर रेखा के इधर का पूरा का क्षेत्र जो है ये ठंडी हवाओं से या कह सकते हैं कि शीतकालीन से ग्रसित हो जाता है। जैसे इस समय सूर्य क्या है, दक्षिणायन है। इस समय ये पृथ्वी है और ये सूर्य है। अब क्या है कि इस समय पहले 21 जून को यहाँ पे था हमारे कर्क पे, और 21 जून के बाद से 22 जून से कर्क से धीरे धीरे सूर्य का प्रकाश इधर आने लगेगा। उसके बाद में क्या हुआ, 23 सितंबर को, 23 सितंबर को सूर्य का प्रकाश सीधे पड़ा कर्क इस पे विषुवत रेखा पे, और सितंबर के बाद ये जून में था, ये सितंबर, और इसके बाद में धीरे धीरे आ रहा है। आने वाला 22 दिसंबर को एकदम मकर रेखा पे सूर्य का प्रभाव पड़ेगा और ये पूरा बेल्ट जो है प्रकाश से खाली हो जाएगा। मतलब प्रकाश रहेगा लेकिन सूर्य का जो वो तापमान है जो कि जून में मिला था वो नहीं मिल पाएगा। तो इधर ग्रीष्म यानी ठंडी लगने लगा हम लोगों को। तो ये प्रभाव सारा का सारा जो खेल है वो सूर्य के इसी प्रभाव को इंगित करता है। यानी अक्षांश सबसे बड़ा फैक्टर है सूर्य के तापमान के वितरण का लेकर के।
सागर तल से ऊंचाई की बात है तो मैंने पहले ही आप लोगों को बताया था कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ता जाएगा, ऊंचाई बढ़ता जाएगा, जैसे क्षोभ मंडल 18 किलोमीटर मैं एवरेज ले रहा हूं, फिर समताप मंडल 50 किलोमीटर, मध्य मंडल 80 किलोमीटर, आयन मंडल 400 किलोमीटर, उसके ऊपर बाह्य मंडल 10,000 किलोमीटर। जब क्षोभ मंडल से ऊपर जैसे ताप हम ऊंचाई बढ़ने लगे तो हमने देखा कि 1000 मीटर पे जाने पर 6.5 डिग्री सेल्सियस तापमान गिर जाता है, नीचे गिर जाता है। उसके बाद जैसे ही हम क्षोभ मंडल के ऊपर समताप मंडल में जाते हैं तो 50 किलोमीटर तक आते आते हमारा तापमान क्या हो जाता है, 0 डिग्री सेंटीग्रेड। मतलब ये है कि जब क्षोभ सीमा 18 किलोमीटर तक माइनस अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाता है, फिर ऊपर बढ़ने पर भाई तापमान जब बढ़ने शुरू होगा तब तो जीरो पे पहुंचेगा, यानी तापमान फिर बढ़ने लगता है, फिर तापमान कम होता है, फिर बढ़ता है तो बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। तो इसीलिए सागर तल से ऊंचाई पे बढ़ने पर, वायुमंडल में ऊंचाई बढ़ने पर तापमान घटता है, यानी कि तापमान का जो वितरण है वो अलग-अलग प्रभाव को दर्शाने लगता है। इसीलिए सागर तल से ऊंचाई, सागर तल से ऊंचाई पे तापमान घटता बढ़ता रहता है। अगला है सागर तल से दूरी। अपने समुद्र, देखिए मैंने पहले भी समझाया भी है कि समुद्र अपने तटवर्ती भागों की जलवायु पर समकारी प्रभाव डालता है। जो तटवर्ती क्षेत्र हैं, जैसे शहर हैं जो तटवर्ती समुद्र के, वहाँ पे ना तो आपको अधिक गर्मी मिलेगी और न ही अधिक ठंडी। इसीलिए किसी भी समय में देखोगे गोवा में हमेशा भीड़ रहता है। पता है यहाँ ठंडी है खूब, ठीक है ठंडी है तो है, गोवा में तब भी लोग दो कपड़े में अपना काम चला लेते हैं। अब उसे गरीबी कहें या शौक कहें अलग बात है। मुंबई में एक शर्ट पहन करके आप कितनी भी भीषण ठंडी हो, एक शर्ट में आप अपना काम चला सकते हैं। तो ये समुद्र तल के तटवर्ती क्षेत्र का प्रभाव होता है कि ना अत्यधिक ठंडी पड़ने देता है और ना अत्यधिक गर्मी पड़ने देता है।
स्थल और जल का वितरण मैंने आपको बताया कि ग्लोब पे स्थल और जल की वितरण बहुत विषम है, जो तापमान पे प्रभाव डालता है। समुद्री धाराओं का गर्म और ठंडी धाराएँ अपने तटवर्ती भागों के तापमान को प्रभावित करती हैं, जैसा कि पहले बताया मैंने कि जब ठंडी हवा चलेगी तो अपने तटवर्ती क्षेत्र में तापमान को गिरा देगी, हिमांक में कर देगी, और जब गर्म हवाएँ चलेंगी तब तापमान को बढ़ा देंगी और पूरा पोर्ट जो है, पोर्ट या बंदरगाह, वो सब बर्फ़ से जो ढकने के होगा भी तो बर्फ़ पिघल जाएगा और सामान्य हो जाएगा। यानी कि जलधाराएँ भी अपना प्रभाव दिखाती हैं। प्रचलित पवनें, देखिए पवन का जो स्वभाव है उसके उद्गम क्षेत्र से पता चलता है कि यह ठंडी होगा कि गर्म। जैसे अब मान लीजिए कि ये ग्रीनलैंड है, अब यहाँ से कोई हवा चलेगा, यहाँ से हवा चलेगा तो ठंडी प्रवृत्ति का होगा। अब ये हवा जिधर जिधर जाएगा अपना प्रभाव क्या दिखाएगा कि वहाँ का तापमान गिरा देगा, तापमान गिरा देगा। लेकिन यही कुछ स्थानीय, कुछ ऐसे जो सनातनी पवने हैं, प्रचलित पवनों में मैं दोनों में समझा देता हूँ कि उद्गम क्षेत्र अगर ध्रुव से है, ध्रुव से तो ठंडी ही होगी, तो ये तो हो गया आपका प्रचलित पवने। लेकिन जो सनातनी स्थानीय पवने हैं, अगर इसी में समझा जाए तो जो यहाँ से चलेगा वो क्या करेगा कि जहाँ जाएगा वहाँ अपना तापमान गिराता चला जाएगा। लेकिन जैसे अमेरिका में चिनूक है, मैंने भी आपको बताया चिनूक के बारे में कि जब चिनूक रॉकी पर्वत से उतरता है तो वहाँ के मैदान को बर्फ़ से साफ कर देता है और वहाँ पे हरी हरी घासें उगने लगती हैं जो चारागाह के लिए होता है। लेकिन एक अफ्रीका तट पे यहाँ पे यहाँ पे बीच में चाड़ के पास में एक हवा उठती है, उसका नाम है हरमट्टन। हरमट्टन ये यहाँ से तो चलती है, यहाँ से इतना तेज धू उसका प्रभाव होता है गर्म हवा का कि जो चपेट में आए उसको मार देगी। लेकिन उसी समय जो गिनी तट है, यहाँ पे गिनी जो है, गिनी, नाइजीरिया, ये सब जो हैं देश हैं, यहाँ पे इतनी उमस होती है कि लगता है कि लोग मरने लगते हैं। और जैसे ही उमस का प्रभाव इस हद तक जाने लगता है कि लोग को, लोग अब अत होगा, मरना शुरू कर देंगे, तब तक ये हवा यहाँ पहुँच जाती है। और ये हवा जब यहाँ पहुँच जाती है तो यहाँ के जो उमस है उसे ख़त्म कर देती है और यहाँ के लोग राहत की सांस लेते हैं। इसीलिए जो हवा चाड़ के पास में बहुत ही लू का कार्य करती है, बहुत ही गर्म हवा होती है, वही हवा जब गिनी तट के पास पहुँचती है तो वो डॉक्टर का कार्य करती है।
और इसीलिए इसे वहाँ पे डॉक्टर हवा के नाम से जाना जाता है। यानी यही प्रभाव जाकर तापमान को बढ़ा देती है थोड़ा सा। और जो उमस, उमस कब होगा? जब ह्यूमिडिटी संतृप्त होगी, यानी कि तापमान के साथ ज़्यादा उमस जो है आर्द्रता ज़्यादा होगी और गर्म हवा आएगी, आर्द्रता सोख लेगी। एक सामान्य मनुष्य को अच्छे से रहने के लिए 40 से 55 प्रतिशत के आसपास आर्द्रता हो, आर्द्रता, तो वो वहाँ पे किसी प्रकार का दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन अगर वहाँ पे उमस की स्थिति आ जाए, आर्द्रता बढ़ जाए, उमस हो यानी कि, तो आर्द्रता अगर सत्तर पचहत्तर के आसपास पहुँच जाएगी तो दिक्कत होगा। कई बार उमस होता है बारिश का, तो लोग कहते हैं नहीं है कि जो है उमस बढ़ रहा है, बारिश होने का संभावना है, तो वो संघनन की तरफ बढ़ने की प्रक्रिया होती है। और यहाँ पे <clears throat> हरमट्टन हवा पहुँचती है और यहाँ पे सब सामान्य हो जाता है और फिर इसे लोग राहत की सांस लेते हैं, अच्छे से दिनचर्या शुरू हो जाता है। इसीलिए हरमट्टन को डॉक्टर हवा के नाम से जानते हैं। यानी तापमान के प्रभाव को स्थानीय हवा का भी काफ़ी प्रभाव होता है। अगला है धरातल का स्वभाव। अब जहाँ पे रेगिस्तान होगा, जैसे रेगिस्तान है सहारा मरुस्थल अफ्रीका में, तो वहाँ पे जैसे ही सूर्य का प्रभाव थोड़ा सा होगा तापमान चढ़ जाएगा। अगर हिमाच्छादित है, बर्फ से ढका है, तापमान आया तो वहाँ के लोग धूप को लेने के लिए एकदम भारी मात्रा में भीड़ इकट्ठा हो जाएगा। तो हर जगह का जहाँ का स्वभाव जैसा है वहाँ का तापमान की रिक्वायरमेंट बदल जाती है। जहाँ पे वन आच्छादित हैं वहाँ तापमान जितना धूप खिलेगा उतने पेड़ उगेंगे और तापमान बराबर होगा। यानी कि तापमान का अपना स्वभाव रेतीले चट्टान पे अलग होगा, हिमाच्छादित एरिया में अलग होगा, वनाच्छादित क्षेत्र में अलग होगा। तो दोस्तों मैं अपने क्लास में पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।